नमस्कार मैं हूँ रेनु भाटिया आज की खास और बड़ी ख़बरों के लिए आपका स्वागत है न्यूज हब भारत में कहीं अवैद संबंदों में मा बन रही हत्यारिन तो कहीं जमीनी विवात को लेकर पुत्र कर रहे पिता की हत्या जमीनी लालच में पुत्र ने कर दी पिता की हत्या पूरा मामला जनपधमीरपुर के कुरारा थाना क्षेत्र का है जहां पर एक कल्यूगी पुत्र ने अपने पिता की जमीनी विवात को लेकर हत्या कर दी कल्यूग में रिष्टों पर भारी पढ़ रही जमीन जायदाद लालच और अवैद संबंध आपको बता दें कि अभी तीन दिन पहले ही एक माह ने अवैद संबंधों के चलते राट कोतवाली के ग्राम गालहिया में अपने साथ परशिय पुत्र की हत्या कर दी और आरोप प शेत्र में पुत्र ने सिर्फ इस बात पर अपने पिता की हत्या कर दी कि वो जमीन जायदाद और घर का पटवारा चाहता था सोचने वाली बात है कि जिस बाप ने उली पकड़ कर अपने पुत्र को चलना सिखाया और दुनियादारी को समझाया उसी पुत्र ने आज अपने बाप को फरसे से हमला कर लहुलुहान कर दिया जिसको इलाज के लिए पुलीस द्वारा स्वास्ते केंद्र ले जाया गया जहां पर इलाज चल रहा है लेकिन पिता ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया आरोपी पुत्र को पुलीस ने इरासत में ले लिया है और मामला पंजीक रतकर कार रवाई की जा रही है सोचने वाली बात यह है कि अब लोग इस पर भरोसा करेंगे जब खून ही खून को बहा रहा है और एक मा जैसा पवित्र रिष्टा अपने पुत्र की हत्या कर रहा है तो दूसरी ओर पुत्र पिता का खून बहा रहा है मत बात जीत ओढ़िए इन जोनों की तो पापा ने कहा के यहां पर कुछ नहीं होगा यह सब तो बस और बात अंतर से लेकि आया और मार्दी हैं हम तो अंतर थे उहipने देखा नहीं हमारे दो बच्ची खड़े थी यहां बर्ने देखा है किस वात के लिए के जख़़ा हुआ? यहाँ पर आपनी बिविस्ता बनानी हैं, हमको खाना बनाना यहाँ सामान रखना है तो बस इतकी सी बात में हो गया और कुछ नहीं किस ची से परार किया रहा है? हमला किस ची से किया है भरसा से किया है आज बिन में साड़े ग्यारा मजे क्यास पास कुरारा कस्वे में कृपा संकर उर्क मिटाईला सोनी को उनके लड़के रामेंदरुर्फ रामु सोनी ने गणासा फरसा से वार करके गले में छोड पोचा दिया जिससे गंबी रूप से घाय लोगे इसकी सुचना पर पुलिस म इनके मृत्ति हो गई है कटना के बारे मताया जाता था इनका गड़का काता था मुझे घर और जमीन बांट बांट दीजिए मुझे अलग रहना है इसी बात को लेकर बिबाद हुआ जिसके बार उसने इन पर उपर हम लाग दिया वीरो रिकोर्ट न्यूज अब भारत